नमस्कार दोस्तों, vocabulary की दुनिया में एक बार फिर आपका स्वागत है। हाँ, मैं vocabulary की दुनिया इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हम लोग तो vocabulary पढ़ रहे हैं और हमारी जो सारी क्लासेस हैं फ़िलहाल वो vocabulary की रहती है, यानी हमारे चारों तरफ vocabulary ही vocabulary है। और vocabulary इसलिए इंपॉर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए जिसमें English Grammar का पोर्शन आता है, क्योंकि vocabulary से केवल आप vocabulary के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स ही कवर नहीं करते हो, उन्हीं को आप केवल सॉल्व नहीं करते हो। English Grammar के अंदर आने वाले सारे के सारे पोर्शंस को आप vocabulary की मदद से सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको vocabulary की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, अगर आपको वर्ड्स आते हैं, उनके मीनिंग्स आते हैं, तो आप पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। बाकी जो सेंटेंस करेक्शन वाले क्वेश्चंस आते हैं उनको अच्छे से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। और जब तक आपको चीज़ें समझ आएगी नहीं तब तक आप उनको सॉल्व करोगे कैसे? तो इसलिए हम लोग बोल रहे हैं कि vocabulary वर्ल्ड, ठीक है, vocabulary वर्ल्ड में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ CDS 1 2014 में जो हुआ था उसमें कौन-कौन से एंटोनिम्स आए थे, वो मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है, यूपीएससी कंडक्ट करवाती है CDS के एग्जाम्स, और आप बीएससी या ग्रेजुएशन के बाद, ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद आप ये एग्ज़ाम दे सकते हो। ठीक है, प्लस यानी प्लस टू के बाद आप कौन सा एग्ज़ाम दे सकते हो, NDA का। और ग्रेजुएशन के बाद आप कौन सा एग्ज़ाम दे सकते हो, ग्रेजुएशन के बाद आप दे सकते हो CDS का एग्ज़ाम। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको अच्छा लगेगा। अच्छा तो क्या ही लगेगा, मतलब आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करेगा, तो यही मेरा पर्पस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और हम पहुंचते हैं कहाँ पर, पेज नंबर 4 पर हम लोग पहुंचते हैं, जहाँ पर दिए हैं हमारे क्या एंटोनिम्स। ओके, ये तो सिनोनिम्स है। ये हमारा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ फिलहाल आपके जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ये CDS का एग्ज़ाम है, CDS का पेपर है। और CDS के पेपर में ये 10 एंटोनिम्स दे रखे हैं और 10 सिनोनिम्स दे रखे हैं। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ एंटोनिम्स, क्योंकि सिनोनिम्स मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूँ। अगर आपको चाहिए, आपको पिछली क्लास देखनी है तो आप previous year question papers यानी PYQ vocabulary की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल के ऊपर, वहाँ पर जाकर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में जितने भी एंटोनिम्स सिनोनिम्स आ रखे हैं वो अभी तक मैंने आपको NDA और CDS के एग्जाम्स यानी मेरे ख्याल से 4 या 5 लेक्चर मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूँ, तो उनको जाकर आप देख सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं एंटोनिम्स कहाँ से, CDS 1 2014 में जो हुआ था वहाँ से हम ये पढ़ने वाले हैं। और इसी प्रकार से हम 2014, 15, 16 यानी 2023 तक जितने भी previous year question paper हुए हैं उन सभी के अंदर से सिनोनिम्स और एंटोनिम्स यानी vocabulary को एक्सट्रैक्ट करके आप तक पहुंचाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड क्या है, देखिए, Kapil's bowling yesterday proved very costly. Word है हमारा कॉस्टली, तो हमने इसका एंटोनिम बताना है। ठीक है, देखिए क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है, आप सभी क्रिकेट देखते भी होंगे, मोस्ट ऑफ द you मतलब आप क्रिकेट पसंद करते ही होंगे। तो आपको पता है कि जब किसी बॉलर को कॉस्टली बोला जाता है ना, तो मतलब उसका क्या मतलब हुआ, उसका ये मतलब हुआ कि उसने एक ओवर में ज़्यादा रन दिए हैं, that is, that is called costly.
अब आप उसका उल्टा सोचिए कि आप यानी ऐसा बॉलर जिसने एक ओवर में कम रन दिए हैं, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं वर्ड, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं इकोनॉमिकल, ठीक है। यानी जो उसकी इकॉनमी है वो क्या है, कम है, यानी उसने एक ओवर में कम वर्ड, कम रन दिए हैं। तो कॉस्टली का उल्टा यहाँ पर देखिए, वैसे तो कॉस्टली होता है खर्चीला, और इकोनॉमिकल मतलब क्या होता है, जिस जो कम खर्चीला होता है, that is called economical. तो कॉस्टली का उल्टा हो गया यहाँ पर क्या, इकोनॉमिकल। बाकी जो यहाँ पर वर्ड दे रखे हैं एक्सपेंसिव, ठीक है, थ्रफ्टी और फ्रूगल, ये सब ये क्या है, गलत ऑप्शन है। तो हमारा मतलब यहाँ, यहाँ पे आंसर क्या हो गया, ए, इकोनॉमिकल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इधर 52, I can't, I can not see much likeness between the two boys, यानी दो लोग, दो बच्चों के बीच में बहुत ज़्यादा लाइकनेस मतलब क्या, समानता नहीं देखने को मिली है, नहीं देख सकता हूँ। I can't see यानी I can not सी यानी मुझे, मैं नहीं देख सकता दो बच्चों के बीच में बहुत ज़्यादा समानता, ठीक है। तो अब देखिए लाइकनेस मतलब क्या हुआ, समानता, यानी एक जैसा बिहेवियर, एक जैसी आदत दोनों के बीच में। लेकिन ऑप्शन में हमें क्या चूज़ करना है, एंटोनिम चूज़ करना है, ठीक है, एंटोनिम्स। तो देखिए एंटोनिम्स क्या हो सकता है यहाँ पर, एनिमिटी, हेट्रेड, डिफरेंस या डिसलाइक। क्या हो सकता है, देखिए समानता का उल्टा क्या हो सकता है, डिफरेंस है। आंसर क्या है, डिफरेंस। एनिमिटी मतलब होता है, ठीक है, दुर्भावना या दुश्मनी, या हेट्रेड मतलब होता है गुस्सा, और डिसलाइक मतलब नापसंद होता है, ठीक है। तो लाइकिनेस देखिए, लाइक आप सोचेंगे कि लाइकिनेस का डिसलाइक हो सकता है, नहीं, लाइक का, लाइक का डिसलाइक हो, हो सकता है, यानी पसंद का नापसंद हो सकता है, लेकिन लाइकिनेस का मतलब क्या है यहाँ पर, समानता है, ठीक है। यहाँ पर क्या है इसका मतलब समानता। तो समानता का उल्टा तो देखिए असमानता ही होगी ना, यानी डिफरेंस ही होगा ना। तो इस प्रकार से आपने इनको देखना है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। अगला हमारा जो वर्ड दिया हुआ है डुबियस। डुबियस का मतलब होता है डाउटफुल। जब आप डाउटफुल में होते हैं, I am still dubious about the plan, यानी प्लान क्या है, मैं अभी भी क्या हूँ, संशय में हूँ, दुविधा में हूँ। तो इसका यानी संशय या दुविधा का और उल्टा आपको क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, सर्टेन। जब कोई चीज़ निश्चित होती है तो उसका उल्टा क्या हो गया, डुबियस और सर्टेन एक दूसरे के क्या हो गए, ऑपोजिट हो गए, ठीक है। डाउटफुल तो सेम ही हो गया, डोसाइल और फेथफुल अलग हो गया। नेक्स्ट हमारा वर्ड है इधर, यहाँ पर देखिए हॉस्टाइल। हॉस्टाइल का मतलब होता है देखिए दुश्मन। हॉस्टाइल का मतलब होता है दुश्मन या enemy, that is called hostile. जब इन दुश्मन जैसा व्यवहार आप करते हैं that is called hostile. Hostile का ऑपोजिट क्या आप में देखने को मिलेगा आपका, दुश्मन का उल्टा क्या होता है, फ्रेंड, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया, फ्रेंडली, यानी हॉस्टाइल का मतलब हो गया फ्रेंडली। नेक्स्ट है इधर देखिए आगे 54, एक्यूमुलेट। एक्यूमुलेट का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ को इकट्ठा करते हैं, ठीक है, जब आप किसी चीज़ को इकट्ठा करते हैं that is called accumulate, उसको इकट्ठा करना। और यहाँ पर इस सेंटेंस के अंदर क्या दिया है, the wise से, यानी जो बुद्धिमान लोग हैं वो क्या कहते हैं, that life is meant, ठीक है, यानी लाइफ का क्या मतलब है, not merely to accumulate wealth, यानी लाइफ का क्या मतलब है, क्या मकसद है, वेल्थ को इकट्ठा करना नहीं है, बट फॉर सेल्फ रियलाइजेशन, यानी अपने खुद की पहचान करना, रियलाइजेशन करना उसका मकसद है लाइफ का, वेल्थ को एक्युमुलेट करना मकसद नहीं है। तब आप देखिए हमारा वर्ड क्या है, एक्युमुलेट, और इसका मतलब क्या होता है, इकट्ठा करना या गैदर करना। उसका ऑपोजिट हमने यहाँ पर ढूंढना है। अमास, अमास का मतलब भी होता है गैदर करना, और एक ये दिया है गैदर, तो ये तो क्या हो गए, दोनों एक दूसरे के साथ साथ हो गए, सेम हो गए। प्रोड्यूस मतलब, मतलब होता है किसी को उत्पन्न करना या किसी को पैदा करना, ठीक है। तो एक यहाँ पर वर्ड बचा है स्कैटर्ड। स्कैटर मतलब क्या होता है, बिखरा होना। एक्युमुलेट मतलब इकट्ठा करना। तो देखिए दोनों एक दूसरे के क्या हो गए, ऑपोजिट हो गए। तो हमारा आंसर क्या हो गया, स्कैटर्ड हो गया। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या, मैग्नेनिमस। मैग्नेनिमस का मतलब क्या होता है, मैग्नेनिमस का मतलब होता है when you are generous, ठीक है, जब आप लोगों के प्रति जेनरस हैं, आप काइंड हैं, आप काइंड हैं या जेनरस हैं, that is called magnanimous, ठीक है। Ashoka was a magnanimous king, यानी अशोका क्या था, एक काइंड और जेनरस किंग था। इसका उल्टा यहाँ पर देखिए, काइंड होगा तो ये तो सेम ही हो गया। मैजेस्टिक मतलब क्या हो गया, यानी जादू, मैजेस्टिक मतलब हो गया जिसके पास दैवीय शक्ति हो उस प्रकार से, या स्मॉल मतलब क्या हो गया, छोटा। तो उल्टा क्या हो सकता है, पेटी। पेटी मतलब होता है अनकाइंड, अनकाइंड या जो जेनरस नहीं है। तो हमारा मैग्नेनिमस का उल्टा हो गया पेटी, इसका आंसर भी हो गया पेटी। नेक्स्ट 55 पर चलिए, क्या है, टर्न डाउन। देखिए टर्न डाउन मतलब क्या होता है, देखिए he will never turn down your request. Turn down का मतलब होता है मना करना या मना कर देना, ठीक है, मना कर देना, that is called turn down, या इनकार कर देना, ठीक है, that is called turn down, यानी आप वह आपकी रिक्वेस्ट कभी टर्न डाउन नहीं करेगा। तो इसका उल्टा यहाँ पर देखिए, टर्न अप, टर्न ओवर या रिजेक्ट। टर्न डाउन क्या होता है, मना, मना करना, और रिजेक्ट भी मतलब क्या होता है, मना करना, ठीक है। और, और क्या दिया, एक्सेप्ट, यस। टर्न डाउन मतलब हो गया मना कर देना, और एक्सेप्ट मतलब क्या हो गया, उसको स्वीकार कर लेना। तो हमारा आंसर क्या हो गया, एक्सेप्ट कर लेना। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कि डेफिएंट। डेफिएंट का मतलब होता है देखिए क्या, ओबीडियंट, रिबेलियन या मीक, फ्रेंडली। डेफिएंट, डेफिएंट का मतलब होता है जब कोई आपकी बात का ओबे नहीं करता है, आपकी बात को डिसओबे कर देता है, that is called defiant. तो इसका यहाँ पर आंसर क्या मिलेगा, डेबियंट मतलब हो गया डिसओबे, और ओबीडियंट यहाँ पर इसका आंसर दिया देखिए ओबीडियंट। ओबीडियंट मतलब होता है आज्ञा का पालन करना, और डेफिएंट मतलब होता है आज्ञा का पालन ना करना। नेक्स्ट है 56, क्या दिया, मटीरियल। मटीरियल मतलब क्या होता है, सांसारिक या भौतिक या physical, that is called material.
ओके, मटीरियल का मतलब क्या होता है? सांसारिक या फिजिकल। तो फिजिकल ये तो इसका सेम ही हो गया, एसेंशियल, स्पिरिचुअल और मैनुअल, ये आंसर दिए हैं। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा स्पिरिचुअल, यानी मटीरियल का ऑपोजिट क्या हो गया? स्पिरिचुअल हो गया। आप एलिमिनेट टेक्निक भी लगा सकते हैं, यानी ऑप्शंस को आप खारिज भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं। तो मटीरियल का मतलब हो गया क्या? स्पिरिचुअल। क्यों? मटीरियल का मीनिंग होता है फिजिकल या सांसारिक, ठीक है। तो इसका ऊपर उल्टा तो क्या ही हो सकता है, जो अलौकिक हो, जो भौतिक ना हो, जो अलौकिक हो, जो स्पिरिचुअल हो, that is called material का उल्टा। तो हमारा आंसर क्या हो गया? स्पिरिचुअल। ओके, नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्या? Repugnant. I find his views repugnant, यानी मैं महसूस करता हूँ या मैं मुझे मिला क्या his views, उसके जो व्यूज़ हैं कैसे रिपंजेंट, यानी मुझे उसके जो व्यूज़ हैं वो कैसे लगे? रिपंजेंट लगे। रिपंजेंट का मतलब होता है मेकिंग you feel disgust, यानी जब कोई आपको डिसगस्ट फील कराता है, बुरा फील कराता है, that is called repugnant, यानी अत्यधिक अरुचिकर या बेहद नापसंद जब करता है, that is called repugnant. तो इसका उल्टा क्या हो सकता है? देखिए, अपॉलिटिकल नहीं, अमोरल नहीं, रिपल्सिव नहीं और एमिएबल। इसका उल्टा क्या हो जाएगा? एमिएबल। एमिएबल मतलब होता है जब जो चीज़ आपको पसंद आती है या जो चीज़ आपके फेवर में होती है, ठीक है, that is called amiable. तो ये थे हमारे आज के कितने दस एंटोनिम्स जो मैंने आपको बताए, कहाँ से यूपीएससी कंडक्ट कराती है CDS का एग्जाम, वहाँ से हमने आज पढ़े हैं एंटोनिम्स दस। इसी प्रकार से ये जो vocabulary का वर्ल्ड है, यानी vocabulary की एक अलग सीरीज़ भी हमने चला रखी है, जहाँ पर आप vocabulary कहाँ से पढ़ रहे हैं, सिक्स वीक बुक से आप vocabulary पढ़ रहे हैं। उसके पहले हम thirty days to a more powerful vocabulary से ख़त्म कर चुके हैं। उसके बाद दो किताबें और हैं जो मैं vocabulary के आपको पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। previous year question paper मैं इसलिए आपको करवा रहा हूँ क्योंकि previous year question paper को सॉल्व करने से आपको बहुत सारे जो वर्ड्स हैं वो तो एज it is exam के अंदर मिल ही जाते हैं। उसके अलावा आपको एक एक नज़रिया मिल जाता है एग्जामिनर का, किस प्रकार से वर्ड्स को लिखा जाता है या कैसे जो वर्ड्स हैं वो एग्जामिनर सेट करता है क्वेश्चन पेपर के अंदर। तो दोस्तों इस प्रकार से आज हमने पढ़े ये दस एंटोनिम्स। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही है। देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।